तो भाई लोग क्या हाल चाल, तो वापस से हॉस्टल आपका भाई पहुंच चुका है और यहाँ भी कोशिश करूंगा कि वीडियोस रेगुलरली डालता रहूं, बस अपना सपोर्ट तुम बनाए रखना। तो चलो यार बात करते हैं आज के टॉपिक की। तो आज अपने पास है Asus ROG Strix G15 और भाई इसका ना आज अपने रिव्यू करने वाले हैं एकदम प्रॉपर, ठीक है। बताने वाला हूँ कैसा ये लैपटॉप है, कैसी Performance देता है। और ये है Ryzen 7 4800H और GTX 1650 Ti वाला वेरिएंट, और कैसी Performance देता है, लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, लाइक वैल्यू फॉर मनी है, सारी बातें आज की वीडियो में कर देंगे, ठीक है। वीडियो पसंद आती है लाइक ज़रूर से करना है, और इस बारी मतलब पहली बारी कर रहा हूँ ये मैं कि एक लाइक एम रखने वाला हूँ इस वीडियो पे। लाइक एम है थर्टी लाइक्स का, प्लीज़ कंप्लीट करवा देना। लाइक तुम लोग करते नहीं ना, इसीलिए मेरे को थोड़ा लाइक एम वगैरह रखना पड़ रहा है। और बाकी ऐसा बढ़िया बढ़िया कंटेंट और देखना चाहते हो सब्सक्राइब कर देना। चलो यार बिना किसी टाइम वेस्ट के आज का कार्यक्रम शुरू करते हैं। तो चलो यार स्टार्ट करते हैं इस लैपटॉप की Specification से। तो ये आता है Ryzen 7 4800H के साथ, जो कि एक आठ कोर सोलह थ्रेड वाला बीस्ट प्रोसेसर है। बाकी कैसी ये Performance डिलीवर करता है ना, वो अपने आगे बात करेंगे Performance के सेक्शन में। GTX 1650 Ti graphic card देखने को मिल जाता है, चार G B G V RAM वाला है, G D D R six वाला। और ये भी कैसी गेमिंग Performance देता है वीडियो में आगे Performance के सेक्शन में बात करेंगे। आठ जी बी की रैम देखने को मिल जाती है थर्टी टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज़ वाली, और तो और पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी देखने को मिल जाती है। रैम अपग्रेडेबल है, बाकी एस एस डी भी अपग्रेडेबल है। हार्ड डिस्क स्लॉट है या नहीं वो मैं आपको Display पे दिखा दूंगा थोड़ी आगे रिसर्च इसके स्लॉट के बारे में करके, क्योंकि अभी करंटली इसके हार्ड डिस्क स्लॉट की कोई जानकारी है नहीं। लेकिन मैं पूरी कोशिश करूँगा वीडियो अपलोड होने से पहले निकाल लूँ और आपको यहाँ पे स्क्रीन पे दिख जाएगा कि हार्ड डिस्क स्लॉट है कि नहीं, ठीक है। चलो यार बात करते हैं लैपटॉप की Display के बारे में, कैसी इस लैपटॉप में हमें Display देखने को मिलती है। तो यार वही बेसिक सी Display देखने को मिलती है, टेन एटी पी का पैनल है, full H D anti glare panel है। और कलर गैमेट की बात करूँ तो forty five forty five percent N T S C वाला कलर गैमेट है, तो वही हमारी बेसिक Display है। और थ्री हंड्रेड निट्स की ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है, येस बहुत सही बात है। और वन फोर्टी फोर हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाता है, मतलब हाई रिफ्रेश रेट वाली Display है। आप ई स्पोर्ट्स टाइटल बहुत अच्छे से एंजॉय कर पाओगे। और प्रोसेसर काफ़ी पावरफुल है, तो येस ई स्पोर्ट्स टाइटल में आपको अच्छे एफ पी एस देखने को मिलेंगे। तो येस आपको लाइक इसकी जो वन फोर्टी फोर हर्ट्ज़ की Display है ना, उसका पूरा फ़ायदा देखने को मिलने वाला है, ठीक है। अब बात करते हैं इस लैपटॉप के बिल्ड और लुक्स की ना, तो भाई बिल्ड के मामले में ना ये लैपटॉप एक नंबर है भाई, एकदम मज़ा सा आ जाएगा भाई। कोई फ्लेक्स नहीं है, लाइक ऊपर की बॉडी में कोई फ्लेक्स नहीं है, टॉपलेट फ्लेक्स लाइक मतलब दबता ही नहीं है। वन हैंड से इजीली लैपटॉप ओपन हो जाता है। वेट डिस्ट्रीब्यूशन कमाल का है, Keyboard फ्लेक्स भी भाई नेग्लिजिबल है, नहीं दबता है। कमाल की इसकी बिल्ड क्वालिटी है भाई। Asus ROG Strix जो है ना भाई, बिल्ड क्वालिटी के मामले में एक नंबर है, ठीक है। लुक्स की बात करूँ ना भाई, इतनी लाइटें हैं ना इसमें, फ़ैन हो जाओगे भाई। अगर तुम्हें लाइटों से प्यार है ना, कसम से इस लैपटॉप से तुम प्यार कर बैठोगे, साथ लेके सोओगे अपने, जागोगे, खाओगे पियोगे भाई। इतनी लाइटें हैं इसमें और इतना प्यारा लुक आता है ना इसका लाइट्स की वजह से, पूरा गेमर्स वाला लुक है। इसलिए गेमर्स को ना ये लैपटॉप हंड्रेड परसेंट रिकमेंडेड है, लुक्स के मामले में ए वन है।
ठीक है। और अब बात कर लेते हैं इस लैपटॉप की Keyboard और Trackpad के बारे में। तो Keyboard वही अपना प्रॉपर आरजीबी Keyboard है, कस्टमाइज़ कर सकते हो आप। इसके अंदर आपको सॉफ्टवेयर मिल जाता है आर्मरी क्रेट का, उससे आप कस्टमाइज़ कर सकते हो। और काफ़ी सारे इफेक्ट हैं, आप Keyboard की मदद से शॉर्टकट से भी चेंज कर सकते हो। और यस, बैकलाइट बहुत सुंदर लगती है यार, जैसे कि मैंने बोला आरजीबी पेल पेल किया है, लाइटों से प्यार है तो इस लैपटॉप से भी तुम प्यार कर बैठोगे। तो भाई Keyboard के मामले में एक नंबर है, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। बाकी टच पैड भी आपका वही अच्छा है, सारे जेस्चर वेस्चर सपोर्ट करता है। और टच पैड से हमने गेम्स वगैरह खेलनी भी नहीं होती है, उसके लिए हम माउस कनेक्ट करते ही करते हैं, तो उसमें हमें कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। बात कर लेते हैं इस लैपटॉप की Ports की। तो ये जो अपनी क्या कहते हैं राइट साइड है ना, नहीं लेफ्ट साइड है ना, लेफ्ट साइड में हमको दो USB 3.2 के Ports देखने को मिल जाते हैं लेफ्ट साइड में, और एक हेडफोन जैक देखने को मिल जाता है। तो ये बहुत अच्छी बात है, USB 3.2 है, हेडफोन जैक देखने को मिल जाता है। पीछे में भी आपको Ports देखने को मिल जाते हैं। आप यहाँ पर आपको चार्जर का पोर्ट देखने को मिल जाता है, एथरनेट पोर्ट देखने को मिल जाता है, एक यहाँ पर HDMI port देखने को मिल जाता है, टाइप सी पोर्ट देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको एक और USB 3.2 का पोर्ट देखने को मिल जाता है। तो ये ये बहुत अच्छी बात है, USB 3 है। और राइट साइड में एक भी पोर्ट नहीं है, पूरा खाली एक एयर एग्जॉस्ट देखने को मिल जाता है। इस साइड भी एक एयर एग्जॉस्ट देखने को मिल जाता है, बाकी एयर एग्जॉस्ट यहाँ है। Thermals, चलो Thermals की बात कर लेते हैं, ठीक है। एयर एग्जॉस्ट आ गया, तो Thermals कैसे इस लैपटॉप के, एक नंबर है। थर्मल से रिगार्डिंग कोई इशू आपको नहीं आने वाला है, टेम्परेचर वगैरह लाइक कोई हीटिंग इशू नहीं है। जो टफ था ना, लाइक टफ में आता था लाइक थर्मल इशू, और 2021 में वो भी इम्प्रूव कर दिया asus ने। और जो ROG है ना उसमें लाइक नहीं है, लाइक थर्मल इशू नहीं है, उसके Thermals काफ़ी अच्छे वर्क करते हैं। तो थर्मल से रिगार्डिंग आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। Talking about the battery of this laptop, देखो अगर तुम स्टूडेंट हो और इसको परचेस करने का सोच रहे हो ना, तो यार Battery बैकअप बहुत मायने रखता है। और ये लैपटॉप में हमें देखने को मिलती है 90 वॉट आवर की Battery. लाइक Battery काफ़ी सही है, लाइक अच्छी खासी चल जाती है, लाइक ऐसी दिक्कत नहीं आती है। देखो गेमिंग लैपटॉप है, Battery से हमें वैसी उम्मीद नहीं रखनी चाहिए, लेकिन ये गेमिंग लैपटॉप लाइक ठीक ठाक काफ़ी सही Battery बैकअप दे जाता है दूसरे लैपटॉप के, लाइक अगर उन दूसरे लैपटॉप से कंपेयर करोगे। अगर लाइक आप बैकलिट ऑफ, ब्राइटनेस को हाफ कर देते हो और रिफ्रेश रेट को 60 हर्ट्ज में सेट करके इसको नॉर्मल यूजेज के लिए लाइक चलाते हो ना, तो पाँच साढ़े पाँच घंटा ये चल जाता है ईजिली, कोई दिक्कत नहीं आती है। तो Battery यस काफ़ी सही है, ठीक है। Battery से रिगार्डिंग लाइक आपको कोई इशू नहीं फेस करने को मिलेगा। तो चलो यार बात करते हैं इस लैपटॉप की Performance के बारे में, कैसी Performance देता है। तो जैसे कि मैंने तुम्हें वीडियो की स्टार्टिंग में बताया, Ryzen 7 4800H जो कि एक 8 कोर 16 थ्रेड वाला बीस्ट प्रोसेसर है, वो इसके अंदर लगा हुआ है। तो समझ जाओ यार कैसी Performance तुम्हें मिलती है, तुम क्या क्या चीज़ें कर सकते हो, ऑलमोस्ट हर चीज़ कर सकते हो, भगवान हो तुम, ठीक है। मतलब ये ना तुम पूछ रहे हो ना कि क्या कर सकते हो, तो सही बताओ तुम बेवकूफ़ हो, अब बुरा मत मान जाना। अगर तुम्हें नॉलेज है तो यार तुम्हें पता ही होगा ये प्रोसेसर कितना पावरफुल है, बाकी नहीं है तो मैं हूँ ना तुम्हें बताने के लिए, ठीक है।
बेसिक यूजेज ईजिली हो जाएगी, लाइक आपको मल्टीटास्किंग करनी है, वर्ड प्रोसेसिंग है, छोटे मोटे सॉफ्टवेयर रन करने हैं, स्टडी पर्पज़ के लिए यूज़ करना है, कोडिंग करनी है, ट्रेडिंग करनी है, सब हो जाएगा ईजिली, कोई दिक्कत नहीं आने वाली तुम्हें बेसिक यूजेज में, ठीक है। थोड़ा ऊपर जाओगे, लाइक फोटोशॉप करना है, फोटो एडिटिंग वगैरह, एक्सट्रीम फोटो एडिटिंग कर दो, कोई दिक्कत नहीं आएगी, मैं कह रहा हूँ, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। वीडियो एडिटिंग करनी है, ठीक है, कर दो, ten eighty P extreme level कर दो, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। फोर के एक्सट्रीम करना चाहते हो, रैम को सिक्सटीन जी बी तक अपग्रेड करवा लेना, फिर फोर के एक्सट्रीम भी कर दो, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। देखो फोर के में ना प्रोसेसर प्रोसेसर लैग नहीं करेगा, फोर के में रैम लैग कर जाएगी, ठीक है। बाकी प्रोसेसर इतना पावरफुल है कि अगर तुम रैम को अपग्रेड करवा लो ना, तो भाई फोर के एक्सट्रीम एडिटिंग कर डालो, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। ठीक ठाक थ्री डी मॉडलिंग वगैरह कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। तो प्रोसेसर समझ ही जाओ कितना ज़्यादा पावरफुल है। देखो फोर्थ जनरेशन का प्रोसेसर है forty eight hundred H, but आज भी ना बहुत ताकत है इस प्रोसेसर में, like one of the best processor है ये, ठीक है, इतना पावरफुल प्रोसेसर है ये, ठीक है। तो देखो सी पी यू Performance से रिगार्डिंग कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। बात करते हैं जी पी यू Performance की, तो इसके अंदर हमें सिक्सटीन फिफ्टी देखने को मिलता है, Nvidia GeForce G T X sixteen fifty, ठीक है। अब कैसा ग्राफिक कार्ड ये है, देखो चार जी बी का ये ग्राफिक कार्ड है। आज सही बताऊँ ट्वेंटी ट्वेंटी टू के हिसाब से अब थोड़ा पुराना हो चुका है, बट स्टिल कैजुअल गेमिंग में काफ़ी सही रिजल्ट देता है। हमने इसमें जी टी ए फाइव टेस्ट किया वेरी हाई सेटिंग्स में, जितनी सेटिंग्स हम ले जा सकते थे हाई उतनी सेटिंग्स में टेस्ट किया। ऑन एन एवरेज इसने हमें 90 प्लस एफ पी एस दिए, ठीक है, ऑन एन एवरेज की बात कर रहा हूँ। और येस Performance मोड पे, लाइक हाई Performance मोड में हमने लैपटॉप को चलाया था और काफ़ी सही लाइक Performance दे रहा था, 90 F P S on an average दे रहा था। और तो और लाइक Thermals भी काफ़ी कंट्रोल थे, थर्मल इशू भी हमें नहीं आए, ठीक है। फिर ना इसके अंदर हमने वॉच डॉग्स टू को चलाया, वो भी हाई प्रीसेट पे। भाई वॉच डॉग्स टू ना भाई बहुत ज़्यादा ग्राफिक इंटेंसिव गेम है, मैं सही बताऊँ, लाइक येस अच्छे अच्छे लैपटॉप की ना फट जाती है इसको हाई सेटिंग्स पे चलाते चलाते। तो हमने इसको हाई सेटिंग्स पे चलाया, ठीक है, और ऑन एन एवरेज हमें 50 प्लस एफ पी एस देखने को मिले। काफ़ी लाइक बढ़िया एक्सपीरियंस था, मज़ा आ रहा था गेम खेलने में। येस, तो येस कैजुअल गेमिंग तुम ईजिली कर सकते हो। बाकी फिर ना इसमें हमने टेकन सेवन रन किया, Tekken seven like yes it like खेला ही होगा तुमने, टेकन के गेम खेले होंगे, तो टेकन सेवन सबसे लेटेस्ट टेकन का गेम है, हमने वो टेस्ट किया। मेरे पास देखो ये तीन ही गेम थे टेस्ट करने के लिए, लैपटॉप किसी का है, अब मेरा होता तो मैं और भी गेम्स डाल देता, लेकिन नहीं कर सकता ना, ठीक है। तो टेकन सेवन हमने चलाया वेरी हाई सेटिंग्स, ठीक है, ten eighty P very high settings full, sixty F P S constant, ठीक है, क्योंकि ये गेम सपोर्ट ही सिक्सटी एफ पी एस से ऊपर नहीं करता है, तो सिक्सटी एफ पी एस हमें कॉन्स्टेंट मिल रहे थे, एक ड्रॉप नहीं आया, ठीक है। तो लैपटॉप काफ़ी बढ़िया Performance दे देता है। बाकी लाइक साइबरपंक जैसे गेम तुम खेलना चाहते हो तो लो सेटिंग्स में तुम्हें प्लेबल एक्सपीरियंस मिल जाएगा। अब समझ जाओ कैसी Performance आपको गेमिंग में देता है, लाइक कैजुअल गेमिंग तुम कर सकते हो। अब तुम्हें ई स्पोर्ट टाइटल खेलना है तो येस वो प्रोसेसर पर डिपेंडेंट होते हैं ज़्यादातर ऐसे गेम, तो प्रोसेसर पावरफुल है, पावरफुल है, ले सकते हो, वन फोर्टी फोर हर्ट्ज़ की Display है। लेकिन अब तुम्हें लाइक ग्राफिकल इंटेंसिव गेमिंग करनी है, लाइक एसेसिन्स क्रीड वैलहैला दबा के खेलना है, साइबरपंक दबा के खेलना है, वॉच डॉग्स लीजन दबा के खेलना है, तो भाई फिर तो आर टी एक्स थर्टी सिक्सटी वगैरह लगता है, थर्टी सिक्सटी थर्टी एट्टी, तो सिक्सटीन फिफ्टी में क्या ही हो पाएगा। लेकिन थोड़ा फ्यूचर प्रूफ चाहिए तो आर टी एक्स थर्टी फिफ्टी वाले लैपटॉप्स आते हैं, तुम वो ले सकते हो, रे ट्रेसिंग वगैरह हल्की बहुत मिल जाती है, और DLSS का सपोर्ट मिल जाता है। बाकी AMD का फिडिलिटी है वो सिक्सटीन सिक्सटीन सीरीज़ में भी सपोर्ट करता है, वो भी वैसे ही वर्क करता है। तो लाइक ठीक है यार, सिक्सटीन फिफ्टी इज़ लाइक ठीक ठाक ग्राफिक कार्ड इन 2022, मैं कुछ कहना नहीं चाहता और, ठीक है। बात करते हैं Conclusion की, भाई किस बंदे को ये लैपटॉप लेना चाहिए, ठीक है। ये सबसे वो है लाइक तुम्हारा पार्ट है, एक लाइक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है ये वीडियो का, ठीक है, स्किप मत करना इसको। तो देखो ये लैपटॉप ना अगर तुम्हें अराउंड सेवेंटी फाइव थाउजेंड तक मिल रहा है तो तुम इसको ले सकते हो। क्यों? क्योंकि देखो एच पी पवेलियन आता है, एच पी पवेलियन आता है सेवेंटी फाइव थाउजेंड का, लेकिन वो तुम्हें सोलह जी बी रैम दे जा रहा है। बट वहाँ तुम्हें बिल्ड वगैरह में कॉम्प्रोमाइज़ करना है, हल्का बहुत Thermals में तुम्हें कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। लेकिन भाई asus की जो बिल्ड है ना भाई, एक नंबर की बिल्ड है। पेल के तुम्हें लाइटें मिल रही हैं इसमें, देखो लाइटों से प्यार है तो ये पेल के लाइटें मिल रही हैं, Thermals बहुत अच्छे हैं, ठीक है। तो यार asus rog इसीलिए आगे है, ठीक है। अब सोलह जी बी रैम वो तुम्हें दे रहे हैं, लेकिन इसमें तुम्हें आठ जी बी रैम मिल रही है, बाकी तुम अपग्रेड करवा लो। लेकिन अगर तुम्हें सेवेंटी फाइव थाउजेंड तक की रेंज में मिल रहा है तो यस तुम इसको आराम से उठा लो। तुम्हें लाइक एक अच्छा प्रोसेसर चाहिए Ryzen सेवन, तो यस तुम जा सकते हो। लेकिन अगर तुम्हें ऐसा लैपटॉप चाहिए कि तुम उसमें आगे थोड़े मॉडर्न ट्रिपल ए टाइटल्स और अच्छे से खेल पाओ, तो मैं तुम्हें सब सजेस्ट करूंगा कि तुम एक आर टी एक्स थर्टी फिफ्टी वाला लैपटॉप उठाओ। लेकिन अगर तुम्हें ऐसे काम करने हैं जो ज़्यादा प्रोसेसर बेस्ड है तो यस तुम इस लैपटॉप को उठा सकते हो, कोई दिक्कत तुम्हें नहीं आने वाली है। तो होप यार तुम्हें समझ आ गया होगा कि तुम्हें इस लैपटॉप को लेना है कि नहीं। वैसे overall it is a very good laptop. कोई और मन में सवाल ववाल है तो Instagram पे आओ, दोस्ती आगे बढ़ाओ, वहाँ प्यार मोहब्बत की मतलब बातें कर लेंगे, ठीक है, गलत मत ले जाना। तो बस यार आज की वीडियो में कुछ इतना ही था। पसंद आई हो लाइक पेल के मारना, थर्टी लाइक्स का टारगेट है पूरा करवा देना। ऐसा कंटेंट देखना है सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलता हूँ तुमसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।